टीवी पत्रकार प्रखर श्रीवास्तव अपना अनुभव बताते हुए कहते हैं कि कुछ तारीखें आपकी सोच बदल देती है। मेरे लिए ऐसे ही एक तारीख 14 अप्रैल 2000, आज से 19 साल पहले उस दिन भी बाबा साहब आंबेडकर की जयंती थी। मैं तब इंदौर के भास्कर टीवी में रिपोर्टर था। मेरे बॉस ने मुझे इंदौर से 25 किलोमीटर दूर महू, डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर की जन्मस्थली जाकर आंबेडकर जयंती कवर करने का असाइनमेंट दिया। लेकिन मैं महू न जाने के लिए बहाने बनाने लगा, क्योंकि बचपन से लेकर उसी दिन तक मैंने आंबेडकर को हमेशा नफरत की नज़र से देखा था। मैं एक ऐसी सोसाइटी के अंदर पला बढ़ा जहां आंबेडकर के बारे में यही कहा जाता था कि इस आदमी ने हमारा हक छीन लिया। खैर, नई नई नौकरी थी इसलिए मजबूरी से मुझे महू जाना पड़ा, लेकिन वह जो मैंने देखा उन तस्वीरों को मैं आज तक भूला नहीं पाया हूँ। हर साल की तरह उस दिन महू में करीब 5-6 लाख लोगों की भीड़ थी और इस भीड़ की सबसे बड़ी खासियत यह थी कि इनमें से कोई भी भाड़े पर बुलाया गया नहीं था। न कांग्रेस, न बीजेपी, न बीएसपी, न आरपीआई, ये किसी के कार्यकर्ता नहीं थे। ये तो बस बाबा साहब के अपने लोग थे जो अपने खर्चे पर अपने परिवार के साथ वहां पहुंचे थे। क्या गजब का उत्साह था लोगों में, आंखों में चमक, चेहरे पर गर्व, होठों पर मुस्कान। लाखों लोगों का हुजूम झूमता नाचता गाता बाबा साहब की जन्मस्थली की ओर बढ़ रहा था। लेकिन जन्मस्थली पर मैंने जो देखा वो तो और भी रोमांचित कर देने वाला था। एक पिता ने अपने दूध मुहे बच्चों को उस स्थान पर लिटा दिया जहां बाबा साहब का जन्म हुआ था। वो ऐसा करने वाला अकेला पिता नहीं था, सैकड़ों पिताओं को मैं उस दिन यही करते देख रहा था और हर दूध मुहे बच्चे के चेहरे को देखकर बाबा साहब के लिए मेरी 22 साल की नफरत धुलती जा रही थी, क्योंकि मुझे उस पल से एहसास हुआ कि इसमें से हर बच्चा एक ऐसे समाज में अपना खूबसूरत भविष्य बनाएगा जिसकी तकदीर बाबा साहब ने लिखी है। मैं शाम को अपने शहर इंदौर लौटा, एमजी महात्मा गांधी रोड गया, नेहरू स्टेडियम के सामने से गुजरा, इंदिरा गांधी नगर से भी गुजरा और तब मैंने यही सोचा कि इन नेताओं के नाम को सिर्फ सड़क, चौहारे, मोहल्लों, स्टेडियम और सरकारी परियोजनाओं की तख्तियों पर टांग दिया गया है, लेकिन इस देश में किसी नेता का नाम अपने लोगों के दिल में लिखा है तो वो सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर है। आंबेडकर के अनुयायी उन्हें भगवान मानते हैं। क्या आप ये बात गांधी, नेहरू, नेताजी, इंदिरा गांधी के बारे में कह सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। आपने कितने गांधीवादियों के घर में मंदिर में गांधी की तस्वीर भगवान के साथ लगी देखी है? कितने कांग्रेसियों के घरों में मंदिरों में नेहरू की, इंदिरा गांधी की तस्वीर है? कितने संघियों के घर में उनके मंदिर में हेडगेवार और गोलवलकर की तस्वीर है? कितने भाजपाइयों ने अपने मंदिरों में श्यामा प्रसाद मुखर्जी और दीनदयाल उपाध्याय की तस्वीर लगाई है? लेकिन किसी दलित के घर जाइए, आपको बाबा साहब उनके मंदिर में उनके भगवान के पास नजर आएंगे।
एक मिनट के लिए तर्क के साथ सोचिए, जॉर्ज वॉशिंगटन से लेकर अब्राहम लिंकन तक, मार्टिन लूथर किंग से लेकर नेल्सन मंडेला तक, विंस्टन चर्चिल से लेकर व्लादिमीर लेनिन तक, मोहनदास करमचंद गांधी से लेकर मोहम्मद अली जिन्ना तक, क्या दुनिया में किसी नेता को भगवान का दर्जा हासिल हुआ है? इस बात को जान लीजिए कि अंबेडकर ने सिर्फ दलितों का ही भला नहीं किया, बल्कि उन्होंने भारत के हर सवर्ण के माथे पर लगे कलंक को धोया है। बाबा साहब आंबेडकर नहीं होते और मनुस्मृति के सिद्धांतों पर यह देश चल रहा होता तो हमारी हालत 60, 70 और 80 के दशक के दक्षिण अफ्रीका की तरह होती, जिससे पूरी दुनिया ने नाता तोड़ लिया था। आज हम अगर सर उठाकर दुनिया के सामने खड़े हैं तो इसके पीछे सिर्फ एक शख्स जिम्मेदार है और वो है विश्व रत्न परम पूज्य डॉक्टर Bhimrao अंबेडकर।